दोस्तों टीआरएस हिंदी का highlights channel TRS clips Hindi में आपका स्वागत है। सीखिए, एंजॉय कीजिए। इतने सारे सवाल है, एक बेसिक देसी सवाल है आपके लिए, चैट जीपीटी भारत में क्यों नहीं बना? अगर हम इतने ज़्यादा स्मार्ट है, अगर हम ही वहाँ जाकर टैलेंट सप्लाई कर रहे हैं, तो अमेरिका में क्यों बना चैट जीपीटी?
सो चैट जीपीटी के लिए जो रिसोर्सेज चाहिए ना, इंडिया अभी भी सिर्फ 13 से 14 साल पुराना स्टार्टअप नेशन है। हम लोग बहुत बहुत ज़्यादा, अभी आप देखिए हम यूजुअली किन कंपनीज में बड़े हैं, हम उनमें बड़े हैं जहाँ पे या तो गवर्नमेंट पॉलिसी रेगुलेशन अच्छी दे देती है या फिर जो यूएस के अच्छे आइडियाज़ हैं हम यहाँ इंप्लीमेंट कर देते हैं। तो हमारे पास आज हमारा VC industry is not that, uh, forecasting कि इतना पैसा एक चैट, चैट जीपीटी बनाने के लिए आपको जितना पैसा चाहिए वी कांट इवन इमेजिन। आप सोचिए billions of dollars will be put in in that particular company led by Sam. तो प्लीज, प्लीज, प्लीज।
एक, एक मिनट सर, सॉरी पॉज करना पड़ेगा। अ, जिन लोगों को बिल्कुल चैट जीपीटी के बारे में कुछ नहीं पता, झट से बता दीजिए चैट जीपीटी है क्या, ओपन एआई है क्या, और फिर बताइए कि ये कंपनी बनी कैसे।
श्योर। चैट जीपीटी एक, अ, आपको कोई भी डाउट होता है आप गूगल पे जाते हैं, गूगल यूबिक्विटस हो गया है। गूगल पे आपने मान के ये आपने लिखा कि हु इज रणवीर अलाहाबादिया, आपके पास बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट लिंक आ जाएँगे। चैट जीपीटी में सिर्फ एक आंसर आएगा, स्पेसिफिक आंसर, जो वो सारी ब्रह्मांड के लिंक से लेके जो चैट जीपीटी को लगता है कि आपको सिर्फ एक स्पेसिफिक पैराग्राफ में रणवीर जी के बारे में सब कुछ पता हो जाना चाहिए। That is chat GPT. It is specific, it is extremely personal and it is it it removes your work. जो इतना पहले आपका रिडंडेंट काम नहीं था, आप इतने सारे लिंक्स लेंगे, उसमें से आप अपनी परसेप्शन निकालेंगे, उन सबको करके एक जगह पे आंसर आ जाएगा। That is chat GPT for you.
हम्म, आ, वहाँ क्यों बना?
वहाँ इसलिए बना क्योंकि इसके लिए बहुत पैसे की जरूरत है। जो मॉडल, क्योंकि जो मॉडल होता है, मैं आपको छोटा सा एग्जांपल बताता हूँ। एक मशीन लर्निंग ट्रेनिंग मॉडल जो होता है उसको करने के लिए आपको, क्योंकि आप ये देखिए, आपको रणवीर अलाहाबादिया जी के कोई डेढ़ से दो हजार लिंक्स के डेटा को अपने सर्वर पे, आप सुपर कंप्यूटर पे आपको स्कैन करना पड़ेगा, उसके बाद ये आप आंसर दे सकते हैं। आपको इतने सारा कंटेंट रिजेक्ट करना पड़ेगा। ये सब सर्वर पे होता है, सर्वर कॉस्ट से आता है, जिसको आप बोलते हैं जैसे ए डब्ल्यू एस है, अ, माइक्रोसॉफ्ट का, अ, अज्योर है, ये सब सर्वर कॉस्ट, अ, देते हैं। अब ये सर्वर कॉस्ट इतना ज़्यादा हो जाता है और यहाँ पे रेवेन्यू मॉडल, इसमें ये कुछ ऐसे बिजनेसेस हैं जहाँ पे 10 साल लगते हैं एक प्रोडक्ट बनाने के लिए। हमारे यहाँ पे वेंचर एक्सपेक्टेशन है 5 साल में एग्जिट होना चाहिए हमारा, तो वो वही बन सकते हैं। जैसे गूगल है, Google took its own sweet course of time to become profitable, Amazon took 20 years to become profitable. तो हमारे इंडिया में अभी वो उतनी मैच्योर इकोसिस्टम नहीं है और उतना पैसा हम लोग उनके पास वीसी पैसा नहीं है।
पर आइडियाज और टैलेंट है।
बहुत ज़्यादा। आप ये देखिए चैट जीपीटी में बहुत सारे इंजीनियर्स तो इंडियन हैं।
ओके, आ, क्या कुछ लोग ओपन एआई को छोड़कर यहाँ आकर open AI style company start करेंगे?
अ, ज़रूर करेंगे, but chat G open AI एक लेयर है, उसके ऊपर कंपनीज बनेंगी। अब एग्जाम्पल, अभी तक हमने, अभी तक जनरलाइज्ड एआई चल रहा है, जिसमें क्या है, मैंने कोई क्वेश्चन पूछा, उन्होंने आंसर दिया। अब चैट जीपीटी के, के ऊपर आप अपने प्रोडक्ट्स बना सकते हैं। एग्जाम्पल, आपने क्या किया कि मेरे को ये, मेरे को एक वर्चुअल असिस्टेंट बनाना है, तो वो चैट जीपीटी की लेयर के ऊपर आप अपना वर्चुअल असिस्टेंट बना सकते हैं। वो बिजनेस के लिए आपको कम पैसा चाहिए, वो इंडिया में बहुत सारे बनेंगे। आने वाले समय में मेरे हिसाब से डेढ़ से दो हज़ार स्टार्टअप्स सिर्फ आने वाले पाँच साल में बनेंगे जो चैट जीपीटी के ऊपर बनेंगे।
मतलब क्या ये ओपन एआई कंपनी दुनिया की सबसे वैल्यूएबल कंपनी बनेगी?
Eventually yes, in my opinion.
Google से ज्यादा?
I think so. Google का बार्ड करके एक एक उन्होंने प्रोडक्ट निकाला है, B A R D, but I have a lot of faith. I know Sam, so I, I, I have a lot of faith in his ability.
Okay, okay, एक मिनट, अ, इसके बारे में थोड़ी और बात करनी चाहिए हमें।
जी
तो बेसिकली इन्होंने एक सॉफ्टवेयर बनाया, अ, बहुत सारी इन्वेस्टमेंट के साथ, सर्वर्स खरीद करके।
बिल्कुल,
अ, अगर आपके पास बहुत ज़्यादा सर्वर्स है, कॉम्प्यूटेशनल पावर है,
yes, that's the right word.
अ, मतलब बेसिकली बिजली, बेसिकली बिजली, अगर आप बहुत ज़्यादा बिजली का इस्तेमाल कर रहे हो उन सर्वर्स को पावर करने के लिए, प्लस अगर आपके पास एआई का टैलेंट है, अगर टैलेंटेड एआई इंजीनियर्स है, और अगर आपके पास 10 साल है, अगर आपके पास बहुत ज़्यादा वीसी मनी है, फिर जाकर एक ओपन एआई की कंपनी बनेगी।
Yes, absolutely, absolutely,
पर सैम ऑल्टमैन ने कब शुरुआत की थी इसकी? सैम ऑल्टमैन है कौन? इलॉन मस्क ने इनकी हेल्प क्यों करी? और आगे जाकर सैम ऑल्टमैन के क्या प्लान्स हैं? क्योंकि ये शायद ये इंसान या तो दुनिया के सुपर हीरो बनेंगे या सुपर विलन।
हाँ।
<laughs>
सो सैम ऑल्टमैन वाई कॉम्बिनेटर के प्रेसिडेंट थे।
ओके,
uh, जब मैं 2016 में था, I met him.
Y Combinator क्या है?
वाई कॉम्बिनेटर दुनिया का सबसे बड़ा इंक्यूबेशन हाउस है सैन फ्रांसिस्को में। एयरबीएनबी का आपने नाम सुना होगा, that was a YC company.
Incubation क्या होती है सर?
इंक्यूबेशन का मतलब हुआ कि वो एक कंपनी में सात परसेंट इक्विटी लेते हैं, कुछ पैसा डालते हैं और उनको गाइडेंस देते हैं। इनोवेट, मेरी कंपनी वाईसी कंपनी है, तो वो, मैं तो डॉक्टर हूँ, मुझे बिजनेस का सारा नॉलेज वाईसी ने दिया। तीन मंथ महीने का बूट कैंप है जो आपको बिजनेस का सब कुछ सिखा देंगे।
जी। हम्म।
तो वहां पे मैं मिला ब्रायन चेस्की से, एयरबीएनबी के फाउंडर हैं। मैं मिला सैम ऑल्टमैन से। सैम ऑल्टमैन उस टाइम पे वाईसी के प्रेसिडेंट थे। उन्होंने उस टाइम पे 2015 में उन्होंने ये वाली नींव रखी थी ओपन एआई की, और आज उनको आठ से नौ साल हो गए हैं and he has been under the radar and just focusing on this. And अब जाके पिछले छः महीने में वो पब्लिक में आए हैं और ये सब काम कर रहे हैं। इलॉन मस्क ने इसलिए उनकी मदद की बिकॉज बहुत एम्बिशियस प्रोजेक्ट है। Microsoft has invested lot of money. ये आप लगा लीजिए, माइक्रोसॉफ्ट ने एक बिलियन डॉलर तो पिछले साल ही डाला था। आप ये लगा लीजिए, दिस कैन ट्रूली ट्रांसफॉर्म. और मैं बहुत पॉजिटिव तरीके से देखता हूँ, मुझे लगता है ये सुपर हीरो बनेंगे।
मैं मानता हूं कि ह्यूमन रिसोर्स डिसरप्शंस आएंगी, लेकिन एआई की वजह से इतनी इतनी ज़्यादा स्पीड ह्यूमैनिटी की बढ़ जाएगी जो आप इमेजिन नहीं कर सकते। मैंने आपको पिछली बार फिनलैंड एयरपोर्ट का एग्जाम्पल बताया था, मैं आपको इस बार एग्जाम्पल बताता हूँ। पाथ एआई करके एक कंपनी है। पैथोलॉजी में ना हम क्या करते हैं, सेल्स को स्टडी करते हैं आंखों से, माइक्रोस्कोप। वो एक पैथोलॉजिस्ट को स्टडी करना पड़ता है, पैथोलॉजिस्ट दुनिया में कम है। अगर आपने कंप्यूटर को कंप्यूटर विजन के जरिए पैथोलॉजिस्ट बना दिया, एक पैथोलॉजिस्ट बनाने में पंद्रह साल लगते हैं।
पैथोलॉजिस्ट होता क्या है?
जो जो आपके लैब जहां पे आप कोलेस्ट्रॉल, ब्लड ये सब चेक करवाते हैं, उन सब के डॉक्टर जो आपको बताते हैं कि ये वो ब्लड और ये सब एनालाइज करते हैं। अब आप ये सोचिए, एक पैथोलॉजिस्ट या रेडियोलॉजिस्ट जो आपके एक्सरेज देखते हैं, इनको बनाने के लिए लगभग पंद्रह साल लगते हैं। आप कंप्यूटर विजन से सिर्फ और सिर्फ आधे घंटे के अंदर कितने सारे एक्सरे स्कैन कर सकते हैं जो शायद जितने रेडियोलॉजिस्ट दुनिया में वो इकट्ठे नहीं कर सकते। तो दैट इज द पावर. और मैं मानता हूँ इससे रेडियोलॉजिस्ट को डिसरप्शन आएगी, लेकिन होगा क्या, रेडियोलॉजिस्ट वो केसेस देखेंगे जो ये नहीं देख पाएंगे और एफिशिएंसी बढ़ जाएगी। आप सोचिए एक्सरेज कंप्यूटर पढ़ने लग जाएंगे। तो आपको मैं एक सिंपल वे में बताता हूँ। आप सोचिए एक छोटी सी मशीन है, वहां आप सौ एक्सरे डाल दीजिए, वो आधे घंटे में आपको बता देंगे कि इनमें से चालीस एक्सरेज कौन से हैं जिनमें प्रॉब्लम आ सकती है, इनमें से ये चालीस एक्सरेज आप रेडियोलॉजिस्ट को दीजिए। एंड आप सोचिए एक अफ्रीका के अंदर रेडियोलॉजिस्ट है ही नहीं, सब सहारन अफ्रीका के अंदर देयर आर नो रेडियोलॉजिस्ट्स. वहां पे लोगों को फ्रैक्चर हो जाता है, उनका एक्सरे नहीं हो पाता। आप सोचिए अगर उनका एक्सरे पढ़ने के लिए कंप्यूटर हो तो कितनी फास्ट वहां का हेल्थ केयर इकोसिस्टम डेवलप हो जाएगा।
हम्म।
ऐसे ही ऐसे ही आप ये लगा लीजिए, ऐसे ही हेल्थ केयर के अंदर आपको अगर मान के चलिए, जैसे आपने कहा कि मेरे को यहाँ पे, मेरे को आपने कहा कि मेरे को यहाँ पे थोड़ा सा पेन हो रहा है, आप कंप्यूटर का कैमरा लगाएंगे इसके ऊपर और एआई मॉडल इसको देख के बताएगा कि इसमें क्या-क्या हो सकता है, क्योंकि रात को तीन बजे आप शायद डॉक्टर के पास ना जाना चाहें। आप सोचिए एक पेशेंट आईसीयू के अंदर है, वहां पे सामने कैमरा लिखा होगा, रखा होगा, डॉक्टर के मोबाइल के ऊपर उसका रेस्पिरेटरी रेट, उसका ब्लड प्रेशर सब कुछ आएगा और जैसे ही वो ऊपर आएगा वो एकदम से उसको अलार्म भेज देगा और उसकी इमीडिएट वो उसकी आंखें कैसी हैं वो सब कुछ डॉक्टर देख सकता है और एआई को पता चल जाएगा कि इसकी आंखें ड्रूप हो रही हैं, शायद पेशेंट प्रॉब्लम में है, इमीडिएट अलार्म लगाएगा।
हम्म।
एआई के जो यूज केसेस है ना, वो किसी को नहीं पता अभी, इतने ज़्यादा हैं जो आप सोच ही नहीं सकते। लास्ट एग्जाम्पल आपको बताऊंगा, मेरे कमरे में सनलाइट बहुत आती है, सनलाइट के हिसाब से मेरी इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन ऊपर नीचे होती रहेगी। अगर मुझे 24 डिग्री टेम्परेचर चाहिए तो वो अगर यहाँ पे सन तेज हो गया तो वो चौबीस पे ले जाएगा, अगर सन थोड़ा सा धीमे हो गया तो वो क्या करेगा, उसको थोड़ा बढ़ा देगा।
हम्म।
आप सोचिए कितनी इलेक्ट्रिसिटी सेव हो जाएगी अगर ये स्केल पे होने लग गया तो। And that is AI for you.
हम्म।
Um, आप पिछली बार कब मिले सैम ऑल्टमैन से?
मैं तभी मिला 2016 में मिला।
ओके, और उन्होंने आपसे कहा कि वो ऐसे कुछ बना रहे?
नहीं, उस टाइम पे नहीं, उस टाइम पे वो, वो पूरा स्टेल्थ मोड में था।
कुछ बोला ही नहीं।
मुझे पता चला 2019 में, and that, that too not from him but from someone working with him.
कि, क्या बोले वो कि कुछ बन रहा है?
उन्होंने कहा कि A I is going to transform. मैं वाई, वाई कॉम्बिनेटर कंपनीज में इन्वेस्ट करता हूँ, तो, अ, मेरा एक काम है जो मैं, मेरे को लगता है सबको करना चाहिए। माई जॉब, और जिसमें हमने बात की कि स्लो लुकिंग क्या होती है, my job is to know trends of the future.
हम्म।
अगर मैं आज से 7-8 साल बाद क्या होने वाला है उसमें अगर मैं इन्वेस्ट करूँगा, तो मैं, अगर मैं खराब भी इन्वेस्ट कर रहा हूँ ना, मैं अपने आप सुनामी पे चढ़ जाऊँगा। जैसे हमने कोवर्किंग में किया, मुझे पता था 2018-19 में कोवर्किंग की डिमांड इतनी ज़्यादा आएगी कि बेकार कोवर्किंग सेंटर्स भी चलने लग जाएँगे। So you should know what are the trends. So एक ट्रेंड, uh, एंड मैं हमेशा पूछता रहता हूँ ट्रेंड्स क्या, क्या हैं जहाँ पे मेरे को अपनी एनर्जी और टाइम लगाना चाहिए, जहाँ पे वेल्थ क्रिएशन हो सके। एआई उस टाइम पे मेरे को पता चला कि एआई में बहुत एक्टिविटी हो रही है, तब मेरा वहाँ से इंटरेस्ट आया। दूसरा ट्रेंड रोबोटिक्स। जितना मैनुअल काम है ना, हमें लगता है रोबोट एक हमारे दिमाग में शुरू से रो-, रोबोटिक ह्यूमनॉइड है जो चल रहा है यहाँ वहाँ और काम कर रहा है। रोबोट का 95% एरिया इज एआई, 5% वो मशीन है और जो वो उनके मेटल और वो सब है। रोबोटिक्स आने वाले समय में, और रोबोटिक्स के लिए इंडिया में क्यों नहीं रोबोटिक्स आया? एक्चुएटर्स इंडिया में नहीं, नहीं बनते हैं, साउथ कोरिया में बनते हैं।
एक्चुएटर्स क्या होते?
जो उनकी मोटर मशीन होती है जिससे रोबोट चलता है, अपने आप को बैलेंस करता है।
ओके।
हमने एक रोबोटिक्स कंपनी में we are, uh, we hold a significant equity in India called Asimov robotics. उन्होंने 6 फीट का अपना रोबोटिक, रोबोट बनाया इंडिया में, that became the first police officer of India, Kerala police में।
हाँ, हाँ।
हमने, हमने आप उसके पास जाके अपनी एफआईआर लिखवा सकते हैं। हमने ये देखा रोबोट हमारे दुनिया के अंदर इतना सिग्निफिकेंट अपहेवल क्रिएट कर सकता है जो आप इमेजिन नहीं कर सकते। इतने काम ऐसे हैं जो रोबोट्स करेंगे जो आप सोच भी नहीं सकते। Robotics with AI is a trend which is going to transform humanity in my opinion.
कब होने वाला है ये?
होना चालू हो गया। यूएस में, सैन फ्रांसिस्को में last year I have seen so many cars that are self driving, चाहे पार्शियली सेल्फ ड्राइविंग। मॉल से गाड़ी, मॉल से गाड़ी, पार्किंग लॉट से खुद गाड़ी चल के आती है। एंड दिस इज हैपनिंग। हमें लगता है, लोगों को लगता है कि नहीं ये कहाँ हो रहा है। ट्रू आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की स्किल पता चलेगी जब गाड़ी दिल्ली में या बॉम्बे में चलेगी।
हम्म।
यहाँ पे कोई लेन ड्राइविंग नहीं है, कुछ नहीं है, बट स्टिल ये होना चालू हो गया।
हम्म।
रोबोटिक्स में कोबॉट नाम की एक कंपनी है, कुका नाम की एक कंपनी है। KUKA is phenomenal. KUKA India में काफ़ी अच्छा काम कर रहे हैं। अमेजॉन के पास पता है कितने रोबोट्स हैं अपने वेयर हाउसेज में? एक लाख रोबोट्स। और हमें लगता है कि रोबोट्स नहीं आए हैं, अभी तक रोबोट्स हमारे पर्सनल रेजिडेंशियल यूज में नहीं आए हैं। इंडस्ट्रियल रोबोटिक्स ऑलरेडी एक ह्यूज 300 बिलियन डॉलर का एंटरप्राइज इस वैल्यू का पूरा इंडस्ट्री है।
हम्म।
कुका रोबोटिक्स क्या करता है, अगर आप टेस्ला की गीगा फैक्ट्रीज में चले जाएं, टेस्ला के अंदर रोबोटिक इंटरवेंशन इतनी ज़्यादा है जो आप सोच भी नहीं सकते। अभी हम साउथ इंडिया में एक हॉस्पिटल है, डॉक्टर देवी शेट्टी चलाते हैं वो हॉस्पिटल, उन्होंने आसिमोव रोबोटिक्स के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया that help us find robotic nurses जो सिर्फ और सिर्फ मेडिसिन को एक जगह से दूसरी जगह लेके जाएं, बिकॉज नर्सेस का इतना टाइम वेस्ट हो रहा था। Transport, they are not transporters. Robot जाता है, ट्रांसपोर्ट करता है और वापस आता है। अब आप सोचिए उसमें इतने सारे, उसमें लिफ्ट भी इन्वॉल्व है। लिफ्ट कंपनी के साथ पार्टनरशिप करके, क्योंकि रोबोट को तो बटन नहीं दबाना आता, जब रोबोट पास आएगा तो ऑटोमेटिकली वो बटन दब जाएगा। सो ये एक इकोसिस्टम है जिसको डेवलप करने के लिए या तो ग्रीनफील्ड, ग्रीनफील्ड का मतलब हुआ शुरू से जीरो से चालू करना, या फिर ब्राउनफील्ड जिसका मतलब है कि जो एग्जिस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको यूज करना। एग्जाम्पल, रोबोट को ये समझाना कि वहां पे सीढ़ी है, नहीं तो रोबोट गिर जाएगा।
हम्म।
पहली बार गिरेगा, उसके बाद वापस उठेगा। रोबोट को मैं आपको बताता हूँ, मैं एसिमोव रोबोटिक्स हेडक्वार्टर्स गया, मैंने रोबोट से पूछा, मैंने कहा can you make a tea for me? Robot, and she is a female, हम विमेन एम्पावरमेंट के लिए हमने कहा उनको हम लोग शी बोलेंगे। तो उन्होंने कहा I can make a tea for you doctor Malik, she recognizes my face because of my Facebook. I said how much time will it take? She, she, she said मुझे इकतीस घंटे लगेंगे। मैंने कहा क्यों? कहती मुझे तीस घंटे लगते हैं नमक और शक्कर को डिफ्रेंशिएट करने में, क्योंकि मुझे पता नहीं है वो क्या होता है।
हाँ, हाँ।
अब वो चेंज हो रहा है।
हम्म।
अब पिछली बार गया, अब उसने कहा मुझे एक घंटा लगता है। धीमे धीमे आएगा वो, पांच मिनट में आपको चाय बना के दे देगी, पूरा खाना लेके आती है वो। मैं आपको वो वीडियो भेजूंगा।
ये कहाँ है?
Cochin. We had invested in 2014.
वाह,
I'm so passionate about robotics. हमने रोबोटिक्स की सिर्फ एक कंपनी में इन्वेस्ट किया, but we have invested significantly in that.
कौन सी कंपनी है?
Asimov Robotics.
Okay.
There's a very phenomenal, uh, थोड़ा सरफिरे हमारे फाउंडर हैं, बहुत अच्छे इंसान हैं।
ये वीडियो से आपने कुछ सीखा ना, बाकी के वीडियोस भी देखिए, बहुत तगड़े वीडियोस होते हैं टीआरएस क्लिप्स हिंदी पर। आपको बस चैनल को एक्सप्लोर करना है, ये वाली प्लेलिस्ट देख लीजिए, आपके लिए बनाई है दोस्त।